Helo frnds, welcome back to my channel. तो देखिए, आज हम लोग बना रहे हैं मावा के Gulab jamun और एक Gulab jamun मैंने यहाँ पे काट के रखा है। देखिए, इसके अंदर तक चाशनी बहुत अच्छे से गई है और ये बहुत जूसी बने हुए हैं। काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट था और आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। और अगर आपको Gulab jamun खाना पसंद है तो आप लोग इसको ज़रूर बनाइए। और इसका टेस्ट इतना अच्छा आता है मावा के Gulab jamun का कि आप बाकी के Gulab jamun खाना भूल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मावा के Gulab jamun बनाना। तो इसके लिए मैंने एक टिफ़िन ले लिया है और एक टिफ़िन में मैंने चीनी ले ली है और उसी का आधा मैंने यहाँ पर पानी ले लिया है। मीन्स रेशियो होना चाहिए टू इस टू वन का। और एक बड़ा सा पतीला ले लिया है, इसमें मैं सारी चीनी ऐड कर दूँगी और जो हमारा हाफ टिफ़िन पानी था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। और बस सिंपली हमको इसको हिलाना है और चीनी को अच्छे से गलने देना है। तो देखिए, चीनी गल चुकी है, बट चीनी में काफ़ी गंदगी आ रखी है, तो इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर देंगे। और दूध ऐड करते ही जो इसका गंदा होता है वो ऊपर में निकल जाता है और हम इसको आसानी से चम्मच से निकाल सकते हैं। तो सारी चाशनी को हम ऐसे ही साफ़ कर लेंगे, थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के चाशनी को हम साफ़ कर लेंगे। तो देखिए, चाशनी अभी काफ़ी साफ़ हो चुकी है। अब हम इसको लो फ्लेम में पाँच मिनट तक पकने देंगे और इसमें हम थोड़ा सा चार या पाँच इलायची हम इसमें ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए। और चाशनी को हम लो फ्लेम में पकने देंगे। तब तक हम चलते हैं डो बनाने की तरफ। ये मैंने हाफ़ के जी मावा ले लिया है और ये मैंने घर पर ही बनाया हुआ है। तो मावा में हम चार चम्मच मैदा ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो इसकी बाइंडिंग है काफ़ी अच्छी आएगी। तो हाफ़ के जी मावा में मैंने चार चम्मच मैदा ऐड कर दिया है और वन टेबल स्पून सूजी। सूजी आपके पास है तो डालिए, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। और दो चुटकी मैंने इसमें बेकिंग पाउडर डाल दिया है। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये प्रोसेस काफ़ी ध्यान से आप करिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। इसको मिक्स करना, आप पाँच मिनट तक अच्छे से इसको अपने हाथों से मसलते रहना है। जितने अच्छे से आप इसको मसलेंगे उतने ही अच्छे हमारे Gulab jamun बनेंगे और हमारे Gulab jamun क्रैक फ्री बन के रेडी होंगे। तो आप बस इसी तरह से पाँच मिनट तक Gulab jamun का जो डो है इसको मसलते हुए एक अच्छा सा डो बना के रेडी करना है। तो हाथ के इस हिस्से से आप इसको मसलिए, देखिए और ये काफ़ी इजी होता है, बहुत सॉफ्ट डो बन के रेडी होगा। तो आप लोग इसको इसी तरह से मसलते रहिए। और प्लीज़ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बने हुए बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें। तो देखिए मैं इसी तरह से इसको पाँच मिनट तक मसल लूँगी और इसका एक अच्छा सा डो मैंने देखिए लगा लिया है और बहुत सॉफ्ट ये बन के रेडी हुआ है। तो जब तक डो को हम रेस्ट करने के लिए रखते हैं और हम देख लेते हैं अपनी चाशनी जो कि पाँच मिनट से उबल रही थी लो फ्लेम पे। देखिए पाँच मिनट इसको हो चुके हैं, ये लो फ्लेम में उबल रही थी और अब हम इसको चेक कर लेते हैं। हमको इसको तार की चाशनी नहीं बनाना है, बस इसको हल्का सा चिपचिपाहट हमें इस पर लेके आनी है। देखिए मैं उंगली से इसको इसको दबा रही हूँ तो बस मेरी उंगलियाँ चिपक रही हैं। तो हमारा जो चाशनी था वो बन के रेडी है और हम गैस का फ्लेम करते हैं बंद। अब हम इसके बना लेते हैं बॉल्स। तो जो हमने डो लगाया हुआ था हम इसके बॉल्स बना लेंगे। और छोटा छोटा सा हमको आटा लेना है और दोनों हाथों में इसको दबा लेना है और दबा के हम इसका अच्छा सा एक बॉल बना लेंगे। तो बॉल आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, आपको जैसा कलर बॉल चाहिए, छोटा या बड़ा, साइज़ आप पर डिपेंड करता है। तो देखिए कितना अच्छा इसका मतलब थोड़ा सा इसको प्रेस करेंगे तो इसका एक बहुत अच्छा क्रैक फ्री बॉल बन के रेडी हो जाता है। तो इसी तरह से मैं सारे बॉल्स इसके बना लूँगी। दोनों हथेलियों में इसको हल्का सा प्रेस करते हैं और इसका एक अच्छा सा बॉल बना के रेडी कर लेते हैं। तो देखिए कितना इजी है इसको बनाना, बहुत अच्छे से बन जाता है। और अगर आपका आटा अच्छे से नहीं हुआ होगा तो यहाँ पे बॉल्स में क्रैक आ जाएँगे और फिर आप उसको दोबारा से मसलिए जब तक कि हमारे बॉल्स क्रैक फ्री ना हो। तो तेल मैंने रख दिया था, ये गर्म हो चुका है और अब हम इसमें वन बाय वन सारे बॉल ऐड कर देंगे। तो सारे बॉल्स को एक बार ना डालें क्योंकि उससे जो तेल का टेम्परेचर है अचानक से डाउन हो जाएगा। वन बाय वन हम इसमें धीरे धीरे से बॉल को ऐड कर देंगे। तो ये देखिए मैं सारे बॉल्स को इसी तरह से इसमें ऐड कर लूँगी और गैस का जो फ्लेम है उसको लो कर देंगे और इसी तरह से इसको चम्मच से हिलाते हुए हम इसको तल लेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा हमारा इसका कलर आ चुका है, हमारे Gulab jamun बन चुके हैं क्योंकि इसका कलर डार्क गोल्डन ब्राउन आ चुका है। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आ रखा है। लो फ्लेम में आपको बस ये कलर लाने तक इसको फ्राई कर लेने हैं। तो अब हम इसको लेंगे और इसको हम चाशनी में डाल देंगे। तो आप उसी समय चाशनी में डालिए, उसको ठंडा नहीं करना है, कढ़ाई से निकालना है और चाशनी में इसको डुबो देना है।
ये देखिए मैंने इसको इसमें डाल दिया और हल्का सा चम्मच से इसको नीचे को प्रेस कर देना है और चाशनी भी हल्की सी गर्म होनी चाहिए। तो बस हम इसको पाँच मिनट तक छोड़ देंगे और पाँच मिनट में सारी चाशनी इसमें से पी लेंगे। तो इसी तरह से हम सेकंड बैच भी बना के रेडी कर लेंगे। वन बाय वन सारे बॉल्स को डालेंगे और इसको डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो काफ़ी इजी प्रोसेस है, आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। देखिए अभी कितना लाइट ब्राउन कलर इसका हो चुका है। इसको हम थोड़ा सा और भून लेंगे। और अगर आपको ब्लैक Gulab jamun चाहिए तो फिर आप इसको इसी तरह से जब तक इसका कलर डार्क ब्लैक ना हो जाए तब तक आप इसको भूनिए। उसके बाद आप इसको चाशनी में डाल सकते हैं। और फ़िलहाल मैं इसको गोल्डन ब्राउन तक भून लूँगी। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, कितना अच्छा इसका कलर लग रहा है, आप लोग देख सकते हैं इसका कलर। तो बस हमारा सेकंड बैच भी बन के रेडी है और हम इसको डाल देंगे चाशनी में। तो देखिए जो हमारा फर्स्ट बैच था वो काफ़ी फूल चुके हैं अभी, आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ एक पीस इसमें से। ये देखिए कितना अच्छे से ये बना हुआ है, इसका कलर देखिए, और ये काफ़ी फूल चुके हैं। इसी के ऊपर हम इसको डाल देंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे। और मेरी थोड़ी सी चाशनी कम हो गई, बट ये चल जाएगा। आप इसको इसी तरह से हिलाएंगे तो सारी चाशनी अभी गायब हो चुकी होगी। ये देखिए हमारा जो सेकंड बैच था उसने भी अच्छे से चाशनी पी लिया है। अभी देखिए कितना अच्छा इसका कलर आ गया है। तो हमारे Gulab jamun बन के रेडी हैं। ये देखिए बहुत टेस्टी थे खाने में। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। और मिलते हैं फिर अभी आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।